दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। दोस्तों आप कैसे हैं? आप नाराज़ होंगे, मैं समझ सकता हूं कि मैंने आपको कोई भी अपडेट नहीं दिया, लेकिन दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट लेकर आया हूं दोस्तों, एग्जाम को लेकर। ट्वेल्थ या टेंथ की भी बात कर लें, ट्वेल्थ या टेंथ सिलेबस दोस्तों वैसा का वैसा रहेगा। मतलब मतलब चैप्टर जो हटा दिए गए वो तो हट के रहेंगे, हट गए वो नहीं आएंगे। छात्रों में दोस्तों खुशी की लहर है, जो भी छात्र हैं खुश हो जाएं, क्योंकि ब्लू प्रिंट चेंज नहीं होगा। दोस्तों सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि ट्वेल्थ का जो ब्लू प्रिंट पहले था वैसा का वैसा ब्लू प्रिंट रहेगा, कोई भी चेंजेस उसमें नहीं आएगा। दोस्तों बहुत दिनों से वीडियो मैं इसलिए ही नहीं डाल रहा था क्योंकि मुझे अभी तक भी डाउट था कि कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि फिर दोबारा वही हो जाए। तो वही क्या हुआ दोस्तों कि ब्लू प्रिंट जैसे पहले 2020 2019 से चला आ रहा था उसी तरह के आपका ब्लू प्रिंट रहेगा। हमारे बहुत सारे छात्र जो है ना परेशान थे, प्रश्न बैंक आ गई थी, पता नहीं कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, समझ नहीं आ रहा था बच्चों को, पूरा सिस्टम ही चेंज कर दिया था गवर्नमेंट ने। लेकिन दोस्तों आप बिल्कुल परेशान ना हो, क्योंकि अब आपके जो जुलानिया साहब थे, इन्होंने जो नियम बनाए थे उनको आपकी गवर्नमेंट ने विशेष अधिकार को लागू करके और आपके जो ब्लूप्रिंट पहले था उसको ही दोबारा आपके एग्जाम में देने का फैसला लिया है। और इसका जो आपको वैसे जानकारी आपको मिल गई होगी, बहुत सारे छात्रों को स्कूल से जो पढ़ने जाते हैं उनको जानकारी दे दी गई होगी। अगर आपको जानकारी नहीं मिली है तो मैंने इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों को वो महत्वपूर्ण बिंदुओं को एकत्रित किया है जिनको आपको मैं बताने वाला हूं। और दोस्तों इसका जो अब मैंने लास्ट में आपको किस तरीके से आदेश भी दोस्तों मैं आपको बताऊंगा लास्ट वीडियो में, लास्ट में ही कि वीडियो के लास्ट में बिल्कुल आपको जो आदेश आया गवर्नमेंट का वो भी मैंने इसमें दोस्तों ऐड किया है, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं इन महत्वपूर्ण बिंदुओं की, कौन-कौन से बिंदु हैं। दोस्तों महत्वपूर्ण बिंदु सबसे पहले ये है कि 12th class का ब्लूप्रिंट वही का वही रहेगा। वही का वही का मतलब क्या है? मतलब दोस्तों ये है कि जो पहले वाला ब्लूप्रिंट था जिसमें आपके एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच, मतलब इस तरीके के प्रश्न जो पूछे जाते थे वही ऐसे ही पूछे जाएंगे। और जिस चैप्टर में से जैसा पूछा जा रहा था ओटी तो ओटी ही आएंगे, क्वेश्चन तो क्वेश्चन ही आएंगे। समझ में आ रहा है आपको दोस्तों मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि आपका ब्लूप्रिंट वैसा ही रहेगा, आप बिल्कुल परेशान ना हो। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो मैंने वीडियो के लास्ट में गवर्नमेंट का आदेश डाला है, उसको देखकर आप लोग खुश हो जाना, ठीक है दोस्तों। दूसरा है, जो चैप्टर हटाए गए हैं उनसे प्रश्न नहीं आएंगे, जो चैप्टर हटाए गए हैं उनसे प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। बिल्कुल दोस्तों, जो भी आपके 12th class या टेंथ क्लास में दोस्तों चैप्टर जो हटा दिए गए हैं उनसे कोई भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। फिर दोस्तों को एक प्रॉब्लम है कि सर ये बताइए, फिर अगर इतना सारा सत्तर नंबर का कैसे बनेगा सर? डाउट है बहुत सारे बच्चों को, बच्चे पूछते हैं कि सर सत्तर नंबर का कैसा आएगा, क्योंकि पंद्रह चैप्टर हैं, किसी में किसी में तेरह चैप्टर रह गए हैं चैप्टर हटा करके। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, हटा दिए गए एक एक चैप्टर से लगभग दो प्रश्न तो आते ही थे, एक अथवा में एक जनरली, तो अब तीन तीन प्रश्न भी उससे बन सकते हैं एक एक चैप्टर से। इसलिए आप लोग पूरे चैप्टर को बड़े अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। दोस्तों तीसरा पॉइंट है, छात्र दो बार दे सकते हैं बोर्ड परीक्षा। ये नया नियम है दोस्तों, छात्र दो बार, बिल्कुल अगर बहुत सारे छात्र क्या होता है कि फेल हो जाते हैं, टेंथ में फेल हो जाते हैं, ट्वेल्थ में फेल हो जाते हैं, तो ये परेशानी का सबब बन जाता है उनको। तो वो छात्र बिल्कुल परेशान ना हो, अगर एक बार आपको दे सकते हैं, अगर फेल हो गए कहीं, वैसे फेल नहीं होते हैं एग्रीकल्चर वाले छात्र तो कभी फेल नहीं होते हैं, लेकिन वन परसेंट कहीं ना कहीं हो जाते हैं, तो वो दो बार परीक्षा दे सकते हैं। दोस्तों एक बात यहाँ पर ये और बताना चाहूँगा मैं आपको कि मानकर चलिए आप एग्रीकल्चर से फेल हो गए, सपोज that, या मैथ्स से फेल हो गए, तो आप किसी दूसरे संकाय में भी आप फॉर्म डाल करके पेपर दे सकते हो। ये सबसे अच्छा जो सिस्टम किया सरकार ने, ये बहुत बढ़िया किया है कि मान के चलिए किसी छात्र के पास मैथ्स था और मैथ्स में अगर वो फेल हो गया तो वो एग्रीकल्चर से तीन महीने बाद फिर पेपर दे करके पास हो सकता है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा गवर्नमेंट ने आपका नियम निकाला है। दोस्तों चौथा जो पॉइंट है उसको समझ लीजिए, सप्लीमेंट्री का सप्लीमेंट्री का सिस्टम खत्म कर दिया है दोस्तों, इसीलिए दो बार परीक्षा होगी, ये ध्यान रखें, सप्लीमेंट्री मान्य नहीं होगी। मतलब एक विषय में अगर आप फेल हो जाते हो तो फेल ही माने जाओगे। सप्लीमेंट्री का सिस्टम बिल्कुल पूरी तरीके से खत्म कर दिया है गवर्नमेंट ने। तो दोस्तों उसकी जगह आपको दो बार परीक्षा देनी पड़ सकती है, बस ये जरूर आपको याद रखना होगा, तो फेल आपको नहीं होना है। बात करते हैं नेक्स्ट बिंदु की। दोस्तों नेक्स्ट बिंदु है पांचवा, प्रश्न बैंक का औचित्य खत्म हो गया है। दोस्तों जैसा आपने देखा होगा कि प्रश्न बैंक आ गई थी, आपने बहुत सारे आ, उस पर डाउनलोड भी की होंगी शायद आप लोगों ने कि जो प्रश्न बैंक है उसमें पाँच पाँच सौ प्रश्न दे रखे थे और पता नहीं क्या क्या प्रश्न दे रखे थे। छात्रों को बहुत परेशानी उठानी पड़ रही थी। वो प्रश्न हमने पढ़े ही नहीं थे, वो प्रश्न पूछे जा रहे थे और पूछे जाते तो बच्चों को बहुत बड़ी इस पर दिक्कत आ रही थी। लेकिन अब आपको दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि प्रश्न बैंक का औचित्य ही खत्म हो गया जब ब्लू प्रिंट आपका वैसा का पुराने के जैसा ही आना है। दोस्तों छठवां पॉइंट है, जो प्रश्न पहले पूछे जाते थे उसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। बिल्कुल जो प्रश्न पहले पूछे जाते थे वही प्रश्न पूछे जाएंगे। दोस्तों पहले अगर आपने पहले प्रश्न देखे होंगे कैसे कैसे प्रश्न आपको मिलते थे और नहीं देखे हो तो आप लोग पुराने वाले जो पेपर हैं उनको उठा करके देख सकते हैं कि कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो उसी टाइप से आपके प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है दोस्तों, सातवें पॉइंट की बात कर लेते हैं, अथवा का भी काम खत्म। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों। सातवां, आपके एग्जाम में अथवा नहीं आएगा। ये चेंजेस थोड़ा सा स्पेशली है, देख लीजिए आप इसको। दोस्तों अथवा नहीं आएगा आप एग्जाम में तो फिर क्या होगा दोस्तों, अथवा की जगह आपको जैसे मान के चलिए दो नंबर के आपको प्रश्न दे दिए जाएंगे कि इतने में से, जैसे पांच प्रश्न दे दिए और उसमें से कहा जाएगा आप इसमें से चार हल कीजिए या तीन हल कीजिए। समझ रहे हैं बात को? आपको जैसे दस दे दिए आपको तीन नंबर के, फिर कहा जाएगा कि इसमें से आप लोग सात प्रश्नों का उत्तर दीजिए, इस प्रकार से दिया जाएगा। तो दोस्तों ये फायदा ही है अपने लिए, क्योंकि सिलेबस अपना छोटा बच रहा है, क्योंकि चैप्टर हटा हटा दिए हैं तो तो इससे आपको एक चैप्टर में से तीन तीन प्रश्न भी मिल सकते हैं। समझ रहे हैं बात को? और अपन को तीन तीन की जरूरत भी नहीं है, उनको एक प्रश्न भी मिल जाए एक चैप्टर से तो अच्छी बात है, क्योंकि हमने पहले ही पूरा पढ़ चुके थे। लेकिन ये जो चेंज हुआ था अभी बीच में जो लफड़ा चला था, कई दो महीने लफड़ा ही चलता रहा, बदल गया, फिर वैसा, फिर ये, फिर वो, तो उससे हमको काफ़ी परेशानी उठानी पड़ रही थी। तो दोस्तों आपको अब परेशानी बिल्कुल नहीं उठानी है, आप एकदम खुश हो जाइए और पढ़ाई स्टार्ट कर दी। पढ़ाई आपकी चल रही होगी। सबसे अच्छी बात यह है कि दोस्तों अभी तो हमारे पास तीन मंथ हैं, तीन माह हैं। एग्जाम आपको पता ही है मई में स्टार्ट होंगे, तब तक तो हम बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से तैयारी कर चुके होंगे। दोस्तों आठवें पॉइंट की बात कर लें, एक दो तीन चार और पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। बिल्कुल पहले भी यही था, बीस नंबर के ओटी थे जिसमें एक एक नंबर के प्रश्न थे, दो दो नंबर के प्रश्न थे, बाद में फिर तीन तीन नंबर, फिर चार चार, फिर पाँच नंबर, इस तरीके से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों उसी प्रकार से अब आने वाले एग्जाम में आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ गए होंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपको विश्वास दिलाने वाली कि दोस्तों गवर्नमेंट का आदेश की। तो देखिए दोस्तों गवर्नमेंट का आदेश आ गया, मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय भवन भोपाल। दोस्तों वल्लभ भवन भोपाल कब आया? चार तारीख को आ गया, लेकिन मैं वीडियो नहीं डाल पाया, कुछ समस्याएं थी इसलिए। अब आप देख लीजिए, वीडियो आपको रोज मिलेंगे, बहुत अच्छे वीडियो मिलने वाले हैं दोस्तों, आप बिल्कुल परेशान नहीं होइएगा। दोस्तों बात करते हैं क्रमांक एफ फिफ्टी टू फिफ्टी से टू दो हज़ार इक्कीस बीस तीन कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण लॉकडाउन होने से इस सत्र में शैक्षणिक व्यवस्था विपरीत रूप से प्रभावित हुई है। बिल्कुल सब जानते हैं इस बात को। नियमित कक्षाओं में पूर्ण उपस्थिति न होने के कारण सभी विद्यार्थियों की परीक्षा परिणामों पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। बिल्कुल सब जानते हैं कि इस कोरोना की वजह से क्योंकि पढ़ाई नहीं हो पाई है स्कूलों में, तो बहुत दिक्कत का सामना कर रहे हैं छात्र इस समय। तो उसकी वजह से माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा वर्ष 2021 की परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों को ऑनलाइन सॉफ्ट कॉपी में प्रेषण ब्लूप्रिंट एवं मूल्यांकन पद्धति में इस वर्ष अचानक कोई परिवर्तन प्रस्तावित करना व्यवहारिक एवं छात्र हित में नहीं होगा। ये दोस्तों सरकार ने कहा, गवर्नमेंट ने कहा अपने विशेष अधिकार का उपयोग करके जो जुलानिया साहब थे वो मतलब जुलानिया साहब हमारे आ, कह सकते हैं सचिव थे इसके आपके शिक्षा विभाग में, वो ऐसे नियम निकाल रहे थे। तो अचानक कोई जितने भी परिवर्तन हुए वो प्रस्तावित करना छात्र हित में नहीं था। तो दोस्तों मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल अधिनियम की धारा नौ, चार एवं पाँच में प्रदत्त अधिकारों का प्रयोग करते हुए, समझिए बात को, राज्य शासन एतत् द्वारा निर्देशित किया जाता है कि मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आयोजित परीक्षा वर्ष 2020-21 के लिए पहले यानी पूर्व वर्षों अनुसार प्रश्न पत्र, देखो मैं बताया था आपको पहले की जैसे आपके प्रश्न पत्र, मुद्रण, ब्लूप्रिंट एवं मूल्यांकन पद्धति, उसी प्रश्न प्रकार दो नंबर तीन नंबर उसी प्रकार के आपके नंबर आपके क्वेश्चन मिलेंगे आपको। पद्धति को यथावत रखते हुए परीक्षा आयोजित की जाए। समझ में आ गया आपको? तो दोस्तों ये आदेश आपकी गवर्नमेंट का आपको आ गया है। पूरा आदेश मैंने इसमें नहीं लिया क्योंकि इसमें से थोड़ा आपको पढ़ाई फिर नहीं आता, क्योंकि छोटे छोटे अक्षर आते हैं इसलिए इसका पूरा। और अगर आप चाहो तो आप चाहो तो एम पी पी की साइट पर जाकर इसको आप लोग सर्च करके देख सकते हैं वहाँ पर, और आप देख सकते हैं क्या आदेश आया है वो वहाँ पे डला हुआ है, तो वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, तो आप समझ गए होंगे। अब आप टेंशन छोड़ दीजिए, सब सिस्टम खत्म, पुराना वाला ही आपका सिस्टम चलेगा। जो अभी दो तीन महीने से लफड़ा चल रहा था वो पूरा लफड़ा खत्म हो गया है। इससे छात्रों में खुशी की लहर है, सभी छात्र खुश हैं और अपनी पढ़ाई में लग गए होंगे, ऐसी आशा करता हूं। और दोस्तों आप परेशान ना होइए, अब वीडियो आपको पर डे मिलते रहेंगे। दोस्तों मैं माफ़ी चाहूँगा कि मैंने बीच में वीडियो डालना बंद कर दिए थे कुछ समस्याओं की वजह से। अब दोस्तों कोई समस्या नहीं है, आपको वीडियो मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, नमस्कार।